हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा चैनल अनमोल वचन। आज मैं आपको बताने वाली हूँ Grmiyon Me Apni Skin Ko Kala Hone Se Kaise Bacha Sakte Hain आप। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। Grmiyon में सूरज की रोशनी से आपकी त्वचा सबसे ज्यादा प्रभावित होती है। सूरज की हानिकारक किरणों के संपर्क में अधिक समय तक रहने से न केवल आपके चेहरे पर उम्र बढ़ने के लक्षण दिखाई देते हैं, बल्कि आपकी त्वचा की रंगत भी डार्क होती जाती है। ऐसे में त्वचा का प्राकृतिक निखार खो जाता है। सूरज की किरणों और Dhup से बचने के लिए आप हर समय खुद को घर के अंदर बंद नहीं रख सकते हैं। हालांकि आप Grmiyon में त्वचा की सही देखभाल करके इसे डार्क होने से बचा सकते हैं। कुछ आसान Tips को अपनाकर आप अपनी त्वचा की देखभाल कर सकते हैं और इसकी रंगत को निखार सकते हैं। आइए जानते हैं Grmiyon में त्वचा को डार्क होने से कैसे बचाएं। सनस्क्रीन लगाएं। सूरज की किरणों से बचाव करने के लिए जो सबसे पहला कदम आपको लेना चाहिए वो है सनस्क्रीन का इस्तेमाल। सनस्क्रीन सूरज की यूवी किरणों से आपकी त्वचा की रक्षा करता है, इसलिए SPF 30 sunscreen lotion का इस्तेमाल करें। सूरज की किरणों से बचाव करने वाले कपड़े पहने। केवल सनस्क्रीन ही नहीं, Dhup से त्वचा को बचाने के लिए आपको ऐसे कपड़े पहनने चाहिए जो आपको सूरज के संपर्क में आने से बचाएं। ऐसे फैब्रिक पहने जो सूरज की हानिकारक किरणों से रक्षा करे। साथ ही हैट और सनग्लास भी पहने। विटामिन ई से स्किन टैन हटाएं। अगर skin पर सन टैन हो जाए तो इसे हटाने के लिए और त्वचा की रंगत को वापस पाने के लिए विटामिन ई का इस्तेमाल करें। विटामिन ई एक एंटीऑक्सीडेंट है जो त्वचा पर यूवी किरणों के प्रभाव को कम करता है। ये त्वचा को repair करता है और मॉइस्चराइज्ड रखता है। ओमेगा 3 फैटी एसिड आपको लेना चाहिए। ये खाद्य पदार्थों का सेवन करने से आपकी त्वचा Dhup के कारण डार्क होने से बच जाती है, इसलिए अपने आहार में ओमेगा 3 फैटी एसिड युक्त खाद्य पदार्थ को जरूर शामिल करें। Salmon, nuts, chia seeds, hemp seeds आदि का सेवन करें। skin को हाइड्रेटेड रखें। Grmiyon में त्वचा को स्वस्थ और तरोताजा रखने के लिए इसे हाइड्रेटेड रखना बहुत ही ज़रूरी है। जब आपकी skin हाइड्रेटेड रहती है तो स्किन सेल्स repair होती रहती है, जिससे त्वचा रिज्यूविनेट होती है और त्वचा की रंगत बरकरार रहती है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे चैनल अनमोल वचन को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you.